फ्री फायर पूरी तरीके से बैन हो चुका है। कोई भी उम्मीद मत रखो कि।
फायर इंडिया प्ले स्टोर से रिमूव हुआ।
फायर इंडिया क्यों हटा मैं बताता हूँ। Play
Hey guys welcome back to my other video. आप सब लोग देख रहे हैं कि गेमिंग और हम फिर से आ चुके हैं एक और बहुत ही बढ़िया खतरनाक सा न्यूज़ है ना अपडेट लेके। होप आप सब लोग बहुत ही बढ़िया होंगे, लेकिन मैं नहीं हूँ दोस्तों यार, बहुत दिनों से बीमार पड़ गया था। मैं चार दिन से कुछ शॉर्ट्स ही डाल रहा था, लेकिन मैंने न्यूज़ एक भी कवर नहीं किया। और गाइज अभी भी मैं फाइन नहीं हूँ, आप लोग मेरा वॉइस सुन के भी पता लगा सकते हो और आप में से बहुत ज़्यादा लोगों को तो पता चल भी चुका हो कि मैं अभी तक फाइन नहीं हूँ। और गाइज यार मैं कुछ दिनों तक वीडियो नहीं डाला था गाइज यार, इतना ज़्यादा तबाही मच चुका है कि अपना Free Fire India Play Store से ही रिमूव हो चुका है। और बहुत बड़े बड़े क्रिएटर क्रिएटर ने भी डाला इस बारे में वीडियो, और मैंने बहुत ज़्यादा रिसर्च करने के बाद और बहुत ज़्यादा बंदे का वीडियो देखने के बाद मुझे जो सही लगा वो और बहुत ही बढ़िया और इंटरेस्टिंग सा न्यूज़ एंड अपडेट कवर किया हूँ, इसीलिए आप लोग वीडियो को इन तक जरूर से देख लेना। आप बिना देरी करे बगैर हम आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आप में से 99% लोगों को तो पता ही होगा कि अपना Free Fire India Play Store से रिमूव हो चुका है और आप लोग बहुत ज़्यादा सैड भी होंगे। तो मैं पहले ही कह देता हूँ यार, आप लोगों को सैड होने का कोई ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अपना Free Fire India Play Store का कुछ पॉलिसी की वजह से रिमूव हुआ है तो ज़रूर से वापस आएगा। हाँ गाइस, ज़रूर से वापस आएगा, तो आप लोगों को सैड होने का कोई भी ज़रूरत नहीं है। तो आपने फ्री फायर इंडिया क्यों रिमूव हुआ है प्ले स्टोर से, इस बात को लेके आपने बोस ऑफिशियल यानी कि एस भाई ने कुछ बोला है, तो क्या था रीजन, आप लोग आएंगे छोटा सा क्लिप खुद देख सकते हो।
फायर इंडिया क्यों हटा मैं बताता हूँ। प्ले स्टोर का ना एक नॉर्मल सा जो है टर्म एंड कंडीशन होता है कि अगर आप अपना रजिस्ट्रेशन इनेबल कर रहे हो अपने ऐप का, अपने एप्लीकेशन का ऑन प्ले स्टोर, then 90 दिन के अंदर ना गेम को, उस एप्लीकेशन को एनी how launch करना पड़ेगा। बट 90 दिन पूरे हो चुके हैं और फ्री फायर इंडिया लॉन्च नहीं हुआ था, इसलिए रजिस्ट्रेशन पेज को हटा दिया गया। ये नॉर्मल सा प्ले स्टोर का रूल है यार, ये तो बच्चों बच्चों को पता है। लेकिन ये फ्री फायर वाले भाई, तुम कंटेंट क्रिएटर के नाम पे ना चूती हो भाई, तुमसे अच्छा ना एक समय को टिकटॉकर है। वैसे तो चूतिया दोनों ही बनाते हैं, लेकिन अंतर यह है कि वो इमोशनली चूतिया नहीं बनाते हैं, एटलीस्ट उनके अंदर थोड़ा सा दिमाग तो होता है।
अपने गेम का तो पता नहीं, लेकिन अपने थाला कैरेक्टर का वॉइस आउट हो चुका है, तो आप सब लोगों को पता ही है गेम के अंदर अपने कैरेक्टर कुछ ना कुछ बोलते रहते हैं। तो अपना थाला कैरेक्टर क्या बोलने वाला है वो भी छोटा सा क्लिप आप लोग आगे देख सकते हो।
Barehanded wonder. Practice makes perfect. Great things come from small beginnings. I can catch anything.
हम सभी लोगों को तो पता चल चुका है कि अपना Free Fire India Play Store से रिमूव हो चुका है, तो क्या हमें इस बात को लेकर टेंशन लेना चाहिए और कब आएगा यार अपना फ्री फायर इंडिया क्यों रिमूव हुआ, इन सब बारे में लेके अपने जी डब्ल्यू मनीष भाई ने कुछ बोले, तो आगे अभी छोटा सा क्लिप आप लोग देख सकते हो।
Free Fire India Play Store से रिमूव हुआ, बहुत ज़्यादा हाहाकार मच गया था। मैंने आपको पिछले वीडियो समझाया कि भाई ज़्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अब मैंने और ज़्यादा रिसर्च किया आप लोगों को सेटिस्फाई करने के लिए कि भाई डरने वाली कोई बात नहीं है, डिमोटिवेट मत हो। तो मुझे काफ़ी सारी चीज़ें मिली। पहली बात तो द मोस्ट ट्रस्टेड कह सकते हो आप इनको, वो है India Today Gaming. India Today Gaming ने एक रील पोस्ट किया था फ्री फायर इंडिया जो प्ले स्टोर से रिमूव हुआ है उसके बारे में। तो उन्होंने जो चीज़ बताया ना, पहले उस चीज़ को देख के मुझे डाउट लगा। उन्होंने बताया कि प्ले स्टोर का एक पॉलिसी होता है कि कोई भी गेम या फिर कोई भी एप्लीकेशन 90 डेज़ के लिए होता है प्ले स्टेशन के लिए, उसके बाद उसे रिमूव कर दिया जाता है। तो उन्होंने भी यही बोला। अब इन्होंने बोला तो भाई इनकी बात में मुझे हंड्रेड परसेंट विश्वास है, क्योंकि एक बहुत बड़ी चीज होती है इंडिया टुडे गेमिंग जो बोल रही है। और मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि शायद ऐसा नहीं हुआ होगा यार, क्योंकि अपना कुछ ऐसा गेम है इंडिया का battle royale, Indus battle royale ऐसा कुछ है, तो वो तो भाई बहुत टाइम से है।
और
तो फिर मैंने थोड़ी रिसर्च की तो मुझे पता चला कि जो इंडस बैटल रॉयल है ये भी 90 डेज बाद रिमूव हो गया था, बाद में इसको प्ले स्टोर में लाया गया एंड इस बारे में उन्होंने खुद बताया था कि भाई गेम रिमूव हो चुका है, वो ऐसा कुछ का।
था।
लेकिन गरेना इतने रिस्पॉन्सिबल नहीं है, गेम रिमूव हुआ तो सारा बताते भी नहीं, इतने झंडू बाम ये लोग हैं। तो भाई लोग अब हम ये तो कह सकते हैं कि जो फ्री फायर इंडिया है उसको गरेना ने रिमूव नहीं किया है, या फिर कोई बैन वैन नहीं हुआ है, गवर्नमेंट का कुछ सीन नहीं हुआ है, ये प्ले स्टोर का ही रूल है, तो हो गया।
है।
अब इंडस बैटल रॉयल है वो तो वापस आ गया, तो फ्री फायर इंडिया के वापस आ सकता है। तो मुझे काफी सारे लोग बता रहे थे, मतलब इंस्टाग्राम में मुझे काफी सारे लोगों ने टैग किया कि हाँ वो आ सकते हैं, लेकिन उनको फिर प्ले स्टोर को चार्जेस देने पड़ेंगे। तो पहले नाइन्टी जो होते हैं उसमें फ्री होता है कि आप पहले नब्बे दिन तक प्ले स्टेशन को फ्री रख सकते हो, लेकिन अब क्या होगा कि अगर आने वाले दिनों तक और रखना है तो गरेना फ्री फायर को प्ले स्टोर को चार्जेस देने पड़ेंगे कि भाई अपना जो है फ्री फायर इंडिया उसको प्ले स्टेशन में रखो, हम आपको इतने इतने चार्जेस देंगे।
मैं बीमार था और बीमार हूँ भी यार, अभी तक बीमार हूँ। आप लोग मेरा वॉइस के कंडीशन समझ सकते हो, प्लीज आप लोग मेरा वॉइस को मैनेज कर लेना। और आप में से बहुत ज़्यादा लोगों को तो यही लग रहा होगा कि ये बंदा तब से यार Free Fire India Play Store से रिमूव हो गया, इसी टॉपिक के बारे में वीडियो डाल रहा है। तो आप लोग ये समझ लिए कि गाइस यार अपना गेम ही डिलीट हुआ या फिर गेम ही नहीं रहा था, न्यूज़ के यार फ्री फायर के अपडेट है। इसीलिए मैं आप लोगों से यही क्लियर कराना चाहता हूँ कि अपना फ्री फायर इंडिया कहीं नहीं गया, ज़रूर से आएगा। यही बात मैं आप लोगों को समझाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो आप में से बहुत ज़्यादा लोगों को तो पता होगा कि अपना फ्री फायर का लॉबी तब से चेंज हुआ है, पहले कितना खुला हुआ करता था लेकिन अब इतना सा प्लेन के अंदर होता है। तो इसी बात को लेके अपने अमित भाई कुछ रिप्लाई देते या फिर कुछ कहते गरेना के ऊपर कि ये लॉबी अच्छा नहीं है, न्यू लॉबी आना चाहिए, इधर उधर कुछ कहते, तो क्या बोलते हैं यार अपने अमित भाई, वो भी छोटा सा क्लिप आप लोग आगे देख सकते हो।
टट्टी मेरे को सोने दिमित्री लगता है। उसके बाद कोई दूसरी चीज़ टट्टी लगती है ना तो मुझे लॉबी लगता है। ये लॉबी कितना छोटा है यार, ओपन लॉबी लाओ, बड़ा लॉबी लाओ ना यार, इतनी कंजूसी क्यों करते हो? गाइस आप लोग मेरी बात से सहमत करते हो नहीं करते हो, कमेंट पे बताना, ठीक है? कमेंट नहीं, चैट पे बताओ, लाइव चैट पे। मैं गरेना के मॉड्स को मेरा चैट भेज दूंगा। Guys we want new lobby, एकदम चैट पे लिख दो, ठीक है? सब लोग एक साथ वी वांट न्यू लॉबी लिख दो। मैं मॉडरेटर को भेजूंगा कि हमको नया लॉबी चाहिए। देखो सब जनता डिमांड कर रही है, तुम लोग क्या कर रहे हो बोलूंगा, ठीक है?
फ्री रजिस्ट्रेशन में डालने का नब्बे दिन के बाद भी अपने फ्री फायर को लॉन्च नहीं किया गया, तो इसी बात के लिए अपने फ्री फायर का प्ले स्टोर ने रिमूव कर दिया उसके पॉलिसी के अनुसार। तो नब्बे दिन के बाद रिमूव तो हो चुका है। और ये फ्री फायर रिमूव क्यों हुआ, या फिर उधर कुछ अपडेट होगा, या फिर किस चीज़ के लिए रिमूव हुआ, इस बात को लेके आपने गेमिंग उत्सव भाई ने कुछ बोला है तो क्यों रिमूव हुआ, तो अभी आप लोग छोटा सा क्लिप आगे देख सकते हो।
फायर जो लॉन्च ऑलरेडी पोस्ट हो चुका था, मतलब अपलोड कर दिया गया था प्ले स्टोर पे, बट इंजन चेंज हो रहा है इसके लिए हट गया। अब देखो एक चीज पहले क्लियर कर दूं कि वो 90 दिन के कारण हटा है, ठीक है, एंड वापस से आने में टाइम लगेगा, आपको ऑलमोस्ट ओबी फोर्टी थ्री आने का वेट करना पड़ेगा अभी। एंड कुछ सोर्सेज का तो ये भी कहना, आप इस वाले फोटो में क्लियरली समझ सकते हो, जहां पे ऐसा कहा जा रहा है ना कि इसको रिमूव नहीं किया गया, जस्ट प्राइवेट किया गया है। जैसे मान के चलो ये वीडियो आप लोग देख रहे हो, ठीक है, तो मैंने, मैं जो, मैं लाइक मैं जो शुभ हूँ, ठीक है, जो मैं अभी वॉइस ओवर कर रहा हूँ, तो मेरे हाथ में ना ये पावर होता है कि मैं इस वीडियो को कुछ पल के लिए होल्ड कर सकता हूँ, लाइक मैं यूट्यूब से रिमूव कर सकता हूँ एंड उसके बाद वापस से सेम अपलोड कर सकता हूँ, मतलब री अपलोड की बात नहीं कर रहा हूँ मैं। जैसे मैं वीडियो को होल्ड करके, जैसे आपने वीडियो देखा, मान के चलो इस वीडियो पे 2000 व्यूज है, ठीक है, एंड मैंने रोक लिया एंड एक घंटे के बाद मैं वापस से उसको पब्लिक कर दिया, तो एक घंटे के लिए वो वीडियो बस पॉज रहा मेरे पास, समझ रहे हो। एंड उस बीच में मैं कुछ चेंजेस कर सकता हूँ, लाइक वीडियो के अंदर मान के चलो मैंने कुछ डाल दिया था तो उसको ब्लर कर सकता हूँ, कोई पार्ट को कट कर सकता हूँ, ये सब कर सकता हूँ मैं ऑनलाइन अपने वीडियो के ऊपर, मैं यूट्यूब पे। तो सेम चीज वहाँ पे अप्लाई होता है। ये जो आप अभी फोटो देख रहे हैं थोड़ी देर पहले, इसमें बताया जा रहा है कि Free Fire India को जस्ट अभी हटाया गया है, मतलब प्राइवेट किया गया है एक तरह से। एंड जब गेम आ जाएगा ना, मतलब लाइक इंजन चेंज हो जाएगा, तब ये लोग वापस से अपलोड कर देंगे। अब देखो मेरे को तो ये चीज़ नहीं लगता है रियल, ऐसा कुछ मेरे को नहीं लगता कि फ्री फायर ऐसा कुछ किया होगा।
फाइनल न्यूज जानने से पहले अगर आप लोगों को मेरा वीडियो थोड़ा भी पसंद आया तो गाइस वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हो तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल वाला आइकन को दबा के नोटिफिकेशन तक ऑल पर जरूर से कर देना, ताकि आगे भी ऐसा ही खतरनाक सा न्यूज एंड अपडेट कभी मिस ना हो पाए। तो मैं बीमार हूँ गाइस यार, ज़्यादा बोल भी नहीं पा रहा हूँ, ठीक है, तो बहुत तकलीफ हो रहा है, तो प्लीज़ यार आप लोगों के लिए ही सब कर रहा हूँ, प्लीज़ सब्सक्राइब कर दिया करो। और चलो अब हम आज के फाइनल की तरफ बढ़ते हैं। तो आपने टेक प्रो हर्ष भाई कहते कि Free Fire India Play Store से रिमूव होने की बात को लेकर आज तक किसी भी क्रिएटर ने सच्ची बात नहीं बताया है। तो क्या थी सच बात, उन्होंने बोला कि वो खुद बताएंगे, तो उन्होंने क्या बताया आगे वो भी छोटा सा क्लिप आप लोग देख सकते हो।
आ रही है कि Free Fire India Play Store से टोटली रिमूव हो चुका है।
तो हम क्या लंड बता रहे हैं बाबूजी?
लेकिन इस रिमूवल के बारे में पूरी फ्री फायर कम्युनिटी में कोई भी क्रिएटर अभी तक एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन नहीं दे पाया है। लेकिन आपने मुझे यानी कि टेक प्रो हर्ष को सब्सक्राइब किया है तो आपको टेंशन लेने की कोई भी जरूरत नहीं है। बिल्कुल करेक्ट एंड एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ, इसीलिए चलो अब ये भी देख लेते हैं कि फ्री फायर इंडिया रिमूवल के पीछे क्या रीजन है। गूगल प्ले स्टोर की यही 90 डेज लॉन्च पॉलिसी या फिर गवर्नमेंट ने इसे खुद बैन किया है। तो जब मैंने इसको लेकर के भी थोड़ी सी रिसर्च की तो मैंने पाया कि फ्री फायर इंडिया के प्री रजिस्ट्रेशन को 3 सितंबर 2023 को अवेलेबल करवाया गया था, बट 1 दिसंबर 2023 को ये गेम प्ले स्टोर से रिमूव हो गया। पर अगर हम इन दोनों डेट्स के बीच की ड्यूरेशन देखें तो भाई ये एग्जैक्ट 3 महीने यानी कि 90 दिन आता है। 3 सितंबर को प्री रजिस्ट्रेशन अवेलेबल करवाया गया था एंड करेक्ट 1 दिसंबर को 3 महीने पूरे होते हैं और 1 ही दिसंबर को प्ले स्टोर से गेम रिमूव हो गया। तो इसमें फालतू दिमाग लगाने की और फेक न्यूज फैलाने की तो कोई जरूरत ही नहीं है। एवरीथिंग इज क्लियर. कुछ।
होप आप सभी लोग समझ गए होंगे। अगर नहीं समझे तो इस वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जरूर से दे दूंगा, तो आप लोग उनका चैनल पर जाके वीडियो पूरा चेकआउट कर लेना। और आज के लिए इतना ही है, तो thank you so much for watching, love you all guys, take care, bye bye.